भारत ने टॉस जीता है और अब देखना यह है कि इंडिया टॉस जीत के क्या करेगा। टॉस इंडिया ने जीता है। Rohit sharma ने दूसरा टॉस जीता है ये। अब पता नहीं, मुझे तो लगता है कि मदन जी कोई हर्ज नहीं है अगर आप बैटिंग भी कर लें, बट हो सकता है ये अपनी रणनीति के हिसाब से ये सोचें कि नहीं हम यहाँ पे बॉल डालेंगे, क्योंकि बरसात कभी कभी फैक्टर रहता है। हालांकि आज मुझे लगता नहीं है कि शाम इंडिया पहले बैटिंग कर रहा है जी, इंडिया की बैटिंग है पहले, इंडिया की बैटिंग है। इंडिया ने पहले टॉस जीत के बैटिंग का फैसला किया है, तो अब तो आप अचानक से देखेंगे सारा का सारा जो क्राउड है वो बहुत जल्दी आपको अंदर जाते दिख जाएगा। मदन जी मेरे लिहाज से सही फैसला है ये, क्योंकि दो बातें, एक ये कि भाई आप हो सकता है बड़े मैच में किसी में टॉस हार जाए, आपकी पहले बैटिंग आ जाए। दूसरा ये हर्ज क्या है, आप पहले बैटिंग कीजिए ना, आप रन बनाइए। आप वैसे भी चाह रहे थे कि आपके बैट्समैन रन बनाए, आप बैटिंग कीजिए। लेकिन कभी कभी ऐसे टॉस या पहले बैटिंग करना आधा घंटा पहले थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है।
हाँ बिल्कुल विक्रांत, देखिए थोड़ा सा मेरे को हैरानगी जरूर हो रही है। मेरे को लगता था कि शायद इंडिया बॉलिंग करेगा, बट बैटिंग करना भी मैं समझता हूँ कि एक अच्छी बात है, क्योंकि जो आपके जो बल्लेबाज हैं उनको भी एक टोटल सेट करने का मौका भी मिलेगा।
जी।
अब जो हम बात करते हैं हमेशा कि हमारे जो किस टेम्पलेट से हमने बैटिंग करनी है, उससे भी आपको थोड़ा सा मालूम पड़ता है। और एक इन टीमों के अगेंस्ट अगर आप पहले बैटिंग करके अच्छा स्कोर खड़ा कर देते हैं तो फिर उनके लिए भी जीतना काफ़ी मुश्किल होता है। मेक श्योर कि इंडियन टीम जब बैटिंग करे और कम से कम 180-90 के करीब ये स्कोर होना बड़ा ज़रूरी है, बड़ा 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 ज़रूरी है, क्योंकि देखिए वो
सेम टीम है मदन जी, टीम भारत की में
सेम टीम है। Because मेरे को लगता था कि कोई चेंज नहीं होगी।
मदन जी सेम टीम, भारत ने कोई चेंज नहीं किया है, भारत ने कोई चेंज नहीं किया।
अरे
मुझे लगता है सही फैसला है। शायद यूजी चहल थोड़ा सा मैं मानता हूं अनलकी रह गए।
मेरे को लगता था कि टीम को चेंज नहीं करेंगे, क्योंकि एक ही मैच हुआ है, अब दूसरा मैच है।
ये आप लोगों की स्क्रीन पर टीम।
अब क्योंकि मौका देना, जब किसी भी टीम प्लेयर्स को मौका देते हैं तो एक अच्छा बड़ा मैच खेलने के बाद उसका कॉन्फिडेंस लेवल जो है काफ़ी बढ़ता भी है। तो कंटिन्यूटी बड़ी बड़ी ज़रूरी होती है एक टीम बिल्डअप करने के लिए। पर यह है कि देखिए यहाँ पे जो मैं बार बार यही कहता हूँ कि ये जो छोटी छोटी टीमें हैं जिनको जो 2020 का गेम इतना डेंजरस है, पर आपको करना क्या है कि शुरू से ही उनके ऊपर प्रेशर डालना पड़ेगा आपको, ताकि वो बाहर उस प्रेशर से बाहर आ ना सकें, क्योंकि उनको प्रेशर इतना ज़्यादा झेलना नहीं आता जितना कि बाकी इंटरनेशनल टीम जो कंटिन्यूटी जो हमेशा लगातार मैचेस खेलती रहती हैं। तो डेफिनेटली एक अच्छा डिसीजन लिया Rohit sharma ने, क्योंकि देखिए Rohit sharma जो कर रहा है मेरे विचार में वो हर चीज के जो कहते हैं ना टिक करने, खाने जो हम टिक करने, ये भी एक उन्होंने टिक किया कि हम पहले बैटिंग करके कितना टोटल खड़ा कर सकते हैं। हो सकता है कि आने वाले मैच में अगर हम टॉस नहीं जीते फिर हमें बैटिंग करनी पड़े, तो हमें ये भी आइडिया होना चाहिए कि हाँ ये इतना टोटल हम खड़ा कर सकते हैं, और हमारे बल्लेबाजों को कॉन्फिडेंस होना बड़ा जरूरी है।